10,000 रुपे से कम किमत में 4GB वाले टॉप 10 स्मार्टफोन जिसकी बैटरी भी है दमदार नमस्कार दोस्तों मैं विकास और आज के इस वीडियो में हम आपको 10,000 रुपे से कम किमत में 4GB वाला कौन-कौन से वो फोन है तो आप स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस का मजा नहीं ले पाएंगे दरसल किसी भी स्मार्टफोन के लिए RAM और स्टोरेज बहुत ही जरूरी होते हैं क्योंकि कम RAM और कम स्टोरेज वाले स्मार्टफोन में हैंग होने के समस्य आकसर आती ही है तो चलिए आज हम आपको 10 ऐसे स्मार्टफोन के बारे में बताते हैं जिसकी कीमत 10,000 रुपए से भी कम है और इनमें 4GB RAM है रेड्मी 5 इसकी कीमत 9,990 रुपए है इस फोन के फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको 5.7 इंचेज की HD प्लस डिस्प्ले मिल जाती है फोन के कैमरे की बात करें तो इसमें 12 मेकापिक्सल का रियर कैमरा और 5 मेकापिक्सल का फ्रंट कैमरा है फ्रंट कैमरे के साथ व्यूटी मोड और फेस डिटेक्शन फीचर भी दिया गया है उनर 9N इसकी कीमत 9,999 रुपए रखा गया है उनर 9N में डुल सिम सपोर्ट एंडॉइड औरियो 8.0, 5.84 इंचेस की फुल HD प्लस डिस्प्ले आपको मिल जाती है साथ ही साथ ओक्टा कोर हाई सिलिकन किरिन 659 प्रोसेसर का सपोर्ट मिल जाता है ये फोन दो वेरेंट में अवलेबल है एक 332 और एक 4128 और साथ ही आप स्टोरेज को 256 बढ़ा सकते हैं फोन के कैमरे की बात करें तो इसमें डूल रियर कैमरा सेटप मिल जाता है जिसमें एक कैमरा 13 मेगापिक्सल का है वहीं दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का है फोन में फ्रन्ट कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है साथी साथ इसमे 3000 अमेज की बैटरी दी गई है इस फोन में भी आपको 4G LTE का सपोर्ट मिल जाता है ओनर 8C इसकी कीमत 8999 रखी गई है इस फोन में Dual SIM सपोर्ट के साथ Android Oreo 8.1 ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है साथी साथ 6.26 इंचेस की HD प्लस डिस्पले दी गई है जिसका रिजोलिशन 720 इंटू 1520 पिक्सल है फोन में Qualcomm का Snapdragon 632 प्रोसेस्टर का यूज किया गया है इसके साथ इसमें 4 GB के RAM आपको मिल जाती है फोन के कैमेरे की बात करें तो इसमें Dual Rear कैमरा दिया गया है जिसमें एक कैमरा 13MP का है वही दूसरा कैमरा 2MP का है फ्रंट कैमरा 8MP का है दोनों कैमरे के साथ आपको इसमें Flashlight मिल जाती है फोन में 4000 mAh की बैटरी का यूज किया गया है और इसके साथ की इसमें आपको 4G VOLTE का सपोर्ट मिल जाता है Moto G6 इसकी कीमत 999 रुपए रखी गई है Moto G6 में 5.7 इंच की Full HD Plus डिस्पले दी गई है जिसका स्पेक्ट रेसियो 18x9 है इसके अलावा फोन में 1.8 GHz का Octa4 Snapdragon 450 प्रोसेसर का यूज किया गया है इसके साथ आपको मिल जाता है 4 GB का RAM 64 GB इंटर्नल स्टोरेज जिसे आप 108 GB तक बढ़ा सकते है इसके अलावा फोन में Dual SIM सपोर्ट और Dual Rear कैमरा मिल जाता है जिसमें एक कैमरा 12 MP का और दूसरा 5 MP का है फ्रन्ट कैमरा 16 MP का है फोन में आपको 3000 MHz की बैटरी दी गई है जो टर्बो चार्जिंग को सपोर्ट करती है और इसमें भी आपको 4G LTE का सपोर्ट मिल जाता है Samsung Galaxy J6 इसकी कीमत 9,490 रुपए रखी गई है इस फोन में आपको 5.6 इंचेज की Super AMOLED HD डिस्पले मिल जाता है फोन में Samsung का Exynos 7 Series OctaCore प्रोसेसर का यूज किया गया है साथ ही 13MP का rear camera और 8MP का front camera आपको इसमें दिया गया है दोनों camera के साथ LED flash light दी गई है इस फोन में आपको 4GB RAM और साथ ही 64GB का internal storage मिल जाता है इसके अलावा इस फोन में 3000 mAh की बैटरी दी गई है इसमें आपको Android Oreo 8.0 मिल जाता है और इस फोन के साथ भी आपको 4G Voltee का support मिलता है Nokia 6.1 इसकी किमत 9999 रुपए रखे गई है Nokia 6.1 में 5.5 इंच की Full HD Plus डिस्पले दिया गया है जिसका resolution 1080 x 2280 pixels है डिस्पले पर 2.5D curved glass का यूज किया गया है इसके अलावा फोन में Snapdragon 630 processor दिया गया है साथ ही 4GB RAM और 64GB की storage का support मिल जाता है इस फोन के camera की बात करें तो इसमें 16MP का rear camera और 8MP का front camera आपको दिया गया है और इस फोन में भी connectivity के लिए 4G Voltee का use किया गया है Redmi Y2 इसकी किमत 9,790 रुपए रखे गई है इस फोन में आपको dual SIM साथ ही 5.99 इंचेज की HD plus display दी गई है इस फोन में आपको Qualcomm का Snapdragon 625 processor का support मिल जाता है 4GB RAM 64GB का internal storage आपको इसमें मिल जाता है और storage को आप 256GB तक बढ़ा सकते हैं फोन के camera की बात करें तो इसमें dual rear camera है जिसमें एक camera 12MP का है और वहीं दूसरा camera 5MP का इस फोन में front camera 16MP का दिया गया है जो fully AI को support करता है इस फोन में 3080 mAh की बैटी दी गई है और साथी साथ इसमें आपको 4G voltage का support मिल जाता है Honor 7C इसकी किमत 9,990 रुपए रखी गई है Honor 7C में 5.99 inch की HD plus display दी गई है जिसका aspect ratio 18x9 है इसके अलावा फोन में Qualcomm का Snapdragon 450 processor दिया गया है और फोन में 4GB RAM के साथ 64GB का storage मिल जाता है जहां तक इसके camera की बात करें तो इसमें आपको 13MP और 2MP का camera मिल जाता है साथी साथ इसमें front camera 8MP का दिया गया है इस फोन में आपको 3000mAh की बैटरी का सपोर्ट मिल जाता है और इसके साथ ये 4G voltage को सपोर्ट करता है Honor 9 Lite इसकी किमत 9999 रपाय राखी गई है इस फोन में Dual SIM सपोर्ट Android Oreo 8.0 का सपोर्ट मिलता है साथी साथ इसके स्क्रीन की बात करें तो इसमें 5.65 इंचेज की Full HD Plus डिस्पले आपको मिल जाता है जिसका aspect ratio 18x9 है वहीं इसमें आपको company का high silicon Kirin 659 प्रोसेसर देखने को मिलेगा इस फोन में आपको 4GB RAM और साथी 64GB का internal storage देखने को मिल जाता है फोन के camera की बात करें तो इसमें 2 rear camera दिया गया है जिसमें 13MP का है वहीं दूसरा 2MP का फ्रंट कामेरा में भी आपको 13MP और 2MP मिल जाता है इस फोन में आपको 3000 mAh की बैटरी दी गई है साथी साथ इसमें 4G voltage का सपोर्ट मिल जाता है Redmi Note 5 इसकी किमत 9599 रुपाय रखी गई है Redmi Note 5 में Dual SIM support 5.99 इंचेज की Full HD डिस्पेल दी गई है जिसका aspect ratio 18x9 दिया गया है डिस्पेले पर 2.5D curve glass का protection मिल जाता है इस फोन में Qualcomm Snapdragon OptaCore 625 प्रोसेसर का यूज़ किया गया है साथी साथ इसमें Graphics के लिए Adreno 506 GPU का यूज़ किया गया है इस फोन में आपको 4GB RAM, 64GB का internal storage मिल जाता है कैमरे की बात करें तो इसमें 12MP का rear camera और 5MP का front camera आपको दिया गया है डोनों कैमरे के साथ LED flash light मिल जाती है और साथी साथ इसमें आपको 4G VOLDE का support भी मिल जाता है I hope मैंने जितने भी phones आपको बताएं और दिखाएं इसमें से कोई ना कोई phone तो आपको जरूर पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें तब तक लिए बाबाए टेक क्या, have a good day